हलो दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपनी यूडिव चैनल पे जोके है रिशन प्रासिस आज की इस वीडियो में आपको बहुत सारी अप्डेट चानने के मिलेगी एक नोने जो नोटिस जारी किये हैं उसके बारे में रिशन है और उसके साथ ही हर एक स्टूडेट के लिए कुछ न कुछ क्योंकि मैं अपने वीडियो में ये ट्राइ करती हूँ कि हर एक स्टूडेट को सारी इनफोर्मेशन मिल जाए चाहे कोई भी न्यूकमर स्टूडेट हो या फिर आप रिज़र्ट की तलास कर रहें एक्जामिनेशन की भी सारी अपडेट जो की सिर्फ हमारी चैनल पर सबसे पहले मिलती है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीज़रेगा लेकिन इसी के साथ मैं आपसे और एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ जस्ट विज़र्ट माइ अनदर चैनल डॉक्टर आरोही हेल्थ केर क्योंकि यहाँ पे भी आपको बहुत सारी चीज़े जानने को मिलेगी अगसे बहुत सारी लोग बहुत सारी चीज़े किसी से कह नहीं पाते अपनी personal problems की सारी solution प्लीज जरूर विज़िट कीज़ेगा चैनल को चैनल का लिंक कॉमेंट सेक्शन में आपको जरूर बजाएगा चैनले बात करते हैं इगनों के तरफ से जो latest update आई है और notifications की भी notifications और उसके साथ साथ ही examinations form की भी बात हम करेंगे और उसी के साथ साथ ही आपके रिसट के बारे में दोस्तों आपने से कितने सारी student है जो चाहते हैं कि आप सबका promotion हो जाए यानि कि फिलहाल तो फॉस्ट एर का promotion हो चुका है सेकेंड एर के विद्यार्थी कर रहे हैं वेट तो क्या आप चाहते हैं कि क鉄塔 को पितने सारी स्ट्वडेंट जो यह चाहते हैं कि विना कि modeling उ ENEMAyश्this term की सारी स्टूडेंट को प्रमोट कर दिया जाए क्There वाइज डिसमपर में Salita क्युंकि इंद्वाइशन कोई मतलब नहीं बनता सक्षेस्ट के साथ वैसे भी नांसाफी यह होती है कि उनका session लेट होता है हमेशा ही हमेशा की तरह इगनु में pass करना भी बहुत मुश्किल है चलि result की बात करते हैं तो री इवालुएशन का result publish हो चुका है आप अपने result को जरू से जरू केजिए री इवालुएशन में अगर आप पास हुए है तो फिर से आपको examination form हैने की कोई जरूरत नहीं है लेकिन अगर आप fail हो चुके हैं तो दोस्तों हो चाहिए तयार फिर से आपको अपना paper clear करना पड़ेगा नेक्स्ट अपडेट अगर हम बात करें आपके result की तो regular result भी आपका आचुका है वो सारे result जैसे की मैं आपको बताओं तो आपके term and examinations के result पर आचुके हैं आपको कितने marks मिले हैं term and examinations के result में क्योंकि इगनू के दिये हुए marks से साइध ही कोई student पूरी तरह से satisfy हो पाता है इगनू स्टूडेंट से महनत तो बहुत कराते हैं लेकिन उनको marks बहुत ही कम देते हैं क्या आप इस बात से agree करते हो तो agree करते हो तो comment section में जरू लिखना यहाँ पी students का ये promotion result है promoted students का result है और आप इस बात को देख के हैरान हो जाईएगा कि promotions के बांद का result इतना भी अच्छ नहीं है आपके जो highest marks होते हैं जैसे कि आपका highest student का इस subject में highest marks है लेकिन इसको highest marks से भी कम यानि average percentage दिया जाता है तो इस हिसाब से आप समझ लेजे कि promotion के बांद का result इतना कुछ बहतर होने वाला नहीं है next update आप सबके लिए दोस्तों इंद्रा गांधी open university के तरफ से आप सब के July session का admissions का जो last date था वो था 12 November लेकिन 12 November के बाद भी portal open है इसका मतलब मैं आपको बढ़ाती हूँ कि आपकी admissions की जो date है वो 30 November तक extend की जाएगी फिलहाल notifications नहीं आई है बट मैं आपको बता देती हूँ official notice आने से पहले ही कि आपका admissions continue होगा अभी 30 November तक next update आप सब के लिए यही है कि IGNU के तरफ से एक notice जारी हुई है जिसके बारे में यहाँ पे आपको कहा गया है कि आप अपने project submissions को या फिर अपने जितने भी internship को उसको online submit करें अब online submit करने से पहले दो तीन चीज़ों को जरूर याद रखेगा online submissions या offline दोनों में better कौन सा है तो online या offline अगर possible हो तो आप offline जाके submit करें और the shift जरूर ले अगर possible नहीं है तो please online यहाँ submit कर सकते हैं इसमें कोई problem नहीं है बट दो तीन चीज़े जो इसमें आपको mention की गई है online जब ही आप submit करते हैं तो उसके लिए अच्छे से details जरूर पढ़ें online submission करने में बहुत सारी चीज़े दिकते भी आती हैं क्योंकि सबके पास सुविधाई नहीं है बट आप जाके cafe से यह सुविधा अविलेबल करा सकते हैं दोस्तों यह चीज़ ध्यान में जरूर नाम, address, enrollment number, regional center code, course code यह सारी चीज़े जरूर mention कीज़ेगा और assignment का जो front page होता है जिसमें details सारी mention होती है वो हर बार आपको अलग-अलग paper में यानि कि 4 paper है तो 4 paper के लिए अलग-अलग आपको देना पड़ेगा तो यह सारी चीज़े आपको notify करने पड़ेगी चले बात करते ह हैं आपके assignment की तो assignment जो है assignment का paper यहाँ पर आज चुका है next year के लिए भी paper update हो चुके है assignment download कीज़े हिंदी English किसी भी format में download कर सकते हैं assignment को लिखने का तरीका अच्छे से कीज़ेगा क्योंकि assignment ही आपके result को बहतर बनाता है यहाँ पर आपको बात करें तो आपके examinations के examinations के रिकार्डे examination form जैसे की अभी तक आजाने चाहिए थे बट अभी तक examination form इसलिए नहीं आया है just because examination की जो date है वो डिले हो रही है यानि कि January में हो रही है तो January में होने के कारण अभी तक आपके examinations form release नहीं हुए है उमीद है कि नौबर के आखरी हपते तक आपका examination form आ जाएगा notification bell प्रेस जरूर कीज़ेगा otherwise आपको पता नहीं चलेगी क्या है update next है आपके date sheet की date sheet के according तयारी करें या ना करें definitely करें क्योंकि इगनो का mood शायद ही बदलने वाला है इगनो ने कह दिया है कि आपको promotion first year को मिला second year को नहीं बागी जितने भी student है backlog वाले और जितने भी candidate please इस notice के according इस date sheet के according अपनी preparation को continue रखिए धियार रखिए दो दिन चीज़े जो आपको यहाँ बताई गई है जो examinations होंगे कुछ paper ऐसे हैं जिनका examinations जिनका examinations जो है वो group wise होगा actually यह जून वाले date sheet है यहाँ जून 2020 वाले यहाँ पे नई date sheet जो है वो आपको मिल जाएगी आपके यहाँ पे tentative date sheet यहाँ पे जो है वो release हो चुकी है तो आप इस date sheet को देख सकते हैं 20 जानवरे से examinations है चलें next update के और बढ़ते हैं जो की है आपके यहाँ पे marks calculation देन आपके admit card और दो तरीकी के admit card देखिए 2021 के जून के examinations भी students को इस तरह के से admit card मिला है यानि कि यह जो hall ticket है आपको इस तरह से मिला जिसमें यह कहा गया है examination से final year वालों के लिए ही आया है अब इसको दिखाने का मतलब यह है कि candidate आपने चेक करा था कि आपको hall ticket रिलीज हुआ था या नहीं क्या कुछ इस तरीके से रिलीज हुआ है अगर इस तरीके से रिलीज नहीं हुआ तो मतलब समझ है कि आपका examination form वो cancel हो चुका है आप अपन rank admit card आया है तो इसका मतलब है कि आपका examination नहीं होने वाला है आप दोबारा promoted है next यहां पे marks calculations के बाद करें तो इसी तरह होता है इगनू का marks calculate इसी तरह से number add किये जाते हैं आप चाहे जितना भी number लाओ हंड अपने theory paper या फिर अपके assignment में उसका total अगर calculation किया जाए तो assignment का जि सूरी का 70% लिया जाता है then आपका sub total किया जाता है तो इस तरह के से आपके percentage बनते है तो दोस्तों कैसे लगी वीडियो जरूर से जरूर कहिएगा और जी हां अपने सवाल comment section में जरूर लिखे ताकि हम आपके topic पे video बना पाए thank you so much